ब्रह्म भट ब्रह्मन समाज का परिचाय सम्मिलन विविद आयजनों के बीच संपन हुआ सम्मिलन में भिलाय दुर्ग के समाज के सदसे बड़ी संख्या में शामिल हुए या समाज की भूतियों का सम्मान आय हुए अतीतियों द्वारा क्या गया ब्रह्मभट ब्रह्मण समाज के राश्टी पदाधिकारियों द्वारा देश भर में समाज का परिचे सम्मिलन आयुजित किया जा रहा है इसी के तहद ब्रह्मभट ब्रह्मण समाज भिलाए दूर्ग का परिचे सम्मिलन आयुजित किया गया जिसमें आये हुए अतितियों का स्वागत समाज के लोगों द्वारक किया गया सम्मेलन के दर्वान, सरस्वती पुत्र, जाती रत्न, जाती गौरा और विशिष्ट सम्मान से समाजिक जनों को सम्मानित किया गया कारेकरा में ब्रह्मभट समाज की पत्रिका के प्रकाशनव समाज में विशिष्ट योगदान देने सहीत कारियों लेखकों और योगियों को सम्मानित किया गया आयोजन की जानकारी ब्रह्मभट समाज युवा प्रकोष्ट के प्रांता अध्यक्ष संजे कुमार सर्मा ने दी का कारकम में गोपाल में कारकम हुआ था और गोपाल में कारकम में बहुत लोग नहीं पहुँच पाई थे पदादिकारी और समाज के लोग उसका सम्मान समारों पूरी प्रदेश बेक यात्रा उन्होंने निकाली ब्रॉपाल के निकले और रैकपुर बिलासपुर होते हुए उनका एक समाज के 5,000 परिवार है हमारे विलाई में रंबट ब्रहमार समाज के तो उन परिवारों को सम्मान देना तो जो इस समाज को आगे बढ़ाना है जिननों अहम भूमी का अगा की है उनका कारकम हुआ उस कारकम में रसस्ती पत्र और मोमेंटो और श्रीफल साल और दुपट्टे से उनका स्वागत किया जिसमें तमाम हमारे समाज के बंदू बांध हो वरिश जन महिलाएं किस्तरी पुरूस बच्चे सभी लोग थे और समाज को उत्थान किस प्रकार से सदस् संक्या बढ़ाई जाए और कौन-कौन से राश्टी क्रित काम किये जाएं जिससे साफ प्रकाई से लेकर के और भी कई चीज़े हैं चावरुस्ता के कई चर्चा हुई कई मुद्दो को लोगे चर्चा हुई और अच्छे कुमार राय जी जो ब्रह्मत सत्य पत्रिका के साथी ब्याहा के लिए कालम रहता है और एक राश्टी कारकां दोजाराट विलाई में हुआ था दो दोजार सोला में हुआ ता उसके बाद एक राश्टी कारकां करने की सामयती बनी है कि बिलाई दुर्ग में आने वाले वर्थों में एक राष्टी कारकम प्रहद इसतर पर किया जाए। भाराल सम्मिलर में आगामी कारेक्रमों की रूप रेखा तैयार की गई। इस उसर पर बड़ी संख्या में समाच के सदस्य से उपस्थित थे। ग्रेंड एशियन न्यूस के लिए संजय दुबे।